आज की पोईम में अपनी देस्नेयर इस पोईम के अंदर पोईट का जानुरों के प्रतीप प्रेम का भाव दिखाया गया है किस तरह से जानुरों को पिंजडे में रखने पर और जब उनकी पीड़ा को पोईट मैसूस करता है तो इस पोईम के महध्यम से वह यह अपीन करता है हम सबसे मनुश्यों से कि हम जानुरों को कष्ट ना पहुंचाएं एक एनिमल लवर की ज इस तरह से पोईम के अंदर भाव व्यत्त किया गया है सबसे पहले मैं आपको बता दूँ इस पोईम के अंदर एक छोटा सा एनिमल के बारे में चर्चा की गई है वह है रेबिट रेबिट का मतलब आप जानते हैं खरगोश खरगोश का एक जो पंजा वह जाल में कहीं पर फस गया है और उसकी वज़े से वह चिला रहा है उसको चिलाने के आवाजे सुनकर पोईट जो है बड़ा पेंफुल या दर्दुम मैं महसूस करता है अपने आपको उसको बड़ी पीड़ा होती है उसी के बारे में ये पोईम है तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले नहीं कर देखें आप आप अधसनेर स्नेर का मतलब होता है जाल लेकिन यहां पको बंदन से हैं आपकी स्वतनतरता के खितम वहने से हैं अगर आपके आजादी चीन ली जाए तो उस तरह में जो कस्ट होता है इसी तरह से इसी प्रकार का कश्ट कभी मैसूस कर रहा है जब एक जानवर को पिंजडे के अंदर या उस बंद कर लिया गया है या उसको जब दर्द हो रहा है उस दर्द को पोईट अपने आप में मैसूस कर रहा है इसलिए यहां पे स्नेयर का मतलब है जाल बंदन और आजादी की समापती इस तरह से तो चलिए स्टार्ट करते हैं I hear a sudden cry of pain there is a rabbit in a snare now I hear the cry again but I can not tell from where देखिए here h-e-a-r here here का मतलब होता है सुनना I का मतलब में में सुनता हूँ क्या सुनता हूँ sudden cry sudden का मतलब होता है अच्छानक cry का मतलब होता है चिलाना ओर pen पें उता दर्ध यानि की मैं सुनता हूँ अच्छानक से दर्ध की आवाजें दर्ध के चिलाने की अच्छानक से मुझे दर्ध की आवाजे सुने ही देती है किसकी आवाजे हैं वो वो आवाजे हैं there is a rabbit in a snare there is one है क्या है a rabbit rabbit है वहाँ पे a hair है a hair बोलते है rabbit को rabbit बोलते हैं घरगोश को in a snare snare का मतलब मैं उपर बताया आपको जाल में जाने कि आवाजी किस की आ रही है एक घरगोश की आ रही है जो जाल में फस गया है ठीक है आगे देखिए now I hear the cry again but I cannot tell from where यानि कि now I hear the cry again मुझे वापस से आवाजे सुनाई देती है बट आई केन नोट टेल फॉम वेयर लेकिन मुझे यह पता नहीं है मैं बता नहीं सकता हूँ केन नोट नहीं टेल मने बताना मैं बता नहीं सकता हूँ कि यह आवाजे फ्रॉम वेयर का मतलब है कहां से यह आवाजे कहां से आ रही है मैं बता नहीं सकता हूँ यह आवाजे कहां से आ रही है यानि कि point को पता नहीं है कि वो rabbit के आवाजे इसको सुने दे रही है लेकिन ये पता नहीं है कि वो किस जगह फसा हुआ है, आगे देखे, He is calling out for aid, call out, call out का मतलब होता है पुकारना, call out का मतलब होता है पुकारना, for aid, aid होता है help, help, help का मतलब होता है मदद, मदद किसके लिए पुकार रहा है वो मदद के लिए पुकार रहा है और crying on the frightened air making everything afraid अब यहां पे दो नए सब्दाएं frightened और afraid दोनों का मतलब है डरावना डर भाए यानि कि पोईट यह कह रहा है कि crying on the frightened air crying on यानि कि उसके चिलाने से पूरा वातावरन air लेकिन यहां पे है पूरा वातावरन पूरा वातावरन दर्द महें हो गया है जब भी जैसे किजी को कष्ट होता है तो हम अचानक से हम भी उस दर्द को मैसूस करके बड़े चिंतित हो जाते हैं कि अब क्या किया जाए तो उस तरह से पूरा वातावरन यहां पे दर्द महें हो गया है पीडा में हो गया है इसलिए का है इसने फ्राइटेंड एयर सुआ तो में अब पूरा गया है है मुझा सूचा सा बच्चा है गरघॉष का उसके चेहरे के उपर देखे, जब दर्द के मारे चिला रहा होगा, तो उसके चेहरे पर एक छोटे से खरगोस के बच्चे के उपर कैसी जूरियां पढ़ रही होगी, दर्द के मारे रो रहा होगा, तो उसके लिए कभी ने बड़ा सा सुंदर सा वनन किया, रिंकलिंग अप is little face कि उसके चेहरे के उपर जुरियां पड़ गई है किसके कारण दर्द के कारण उसके फसने के कारण he is little face as he cries again for aid और जैसे वो और बार-बार चिला रहा है किसके लिए aid के लिए help के लिए मदद के लिए लेकिन point क्या है point मजबूर है बेबस है क्योंकि उसको आवाज तो आ रही है लेकिन उसको यह पता नहीं चल रहा है कि यह rabbit कहां पर फसा हुआ है क्योंकि वो कहता है आगे point and I cannot find the place कि मुझे पता नहीं है उस जगह का पता नहीं है कि किस जगह के उपर find the place में place क पता नहीं चल रहा है मुझे जगह का पता नहीं चल रहा है कि वह कौन सी जगह से आवाज आ रही है इस तरह से point बड़ा परीशान है उसके आवाज को सुनके क्योंकि हर्गोश रहा हूँ कि मदद के लिए मदद करने के लिए चिला रहा है दर्द के मारे लेकिन पोईट बढ़ा अपने आपको दरावा का पहिसान सा महसूस कर रहा है क्योंकि वो उसको पता नहीं कि कौन सी जगह पे वो है आगे देखे एन आइके नोट फाइंड दा प्लेज वैर हिस पाइस इन द स्नेयर का मतलब है जाल उस प्रगोष का पंजा कहीं जाल में फस गया है अब यहां पर पोईट ने बताया कि उस पंजे के फसने के कारण ड्रेविट जो है वो चिला रहा है लेकिन पोईट बड़ा परिश्ट है कि उसको जगह का पता नहीं चल रहा है कि किस जगह से वह आ पर लीटिल वन का मतलब यह है कि अरे ओ छोटा सा छोटा सा बोला सा नीरी है मासूम सा और बेचारा अरे छोटा सा बिल्कुल बेचारा उसको बड़ा धर्द होता है इसलिए यह लाइन यूज करता है पोईट इसना छोटा सा प्यारा बच्चा कहां पे फस गया है मुझे पता नहीं चल रहा है मुझे बड़ा दुख हो रहा है वो कहां पर फस गया है लिटिल वन अरे छोटा सा इतना छोटा सा प्यारा वच्चा कहां पस गया है I am searching everywhere और मैं उसे हर जगह ढूंड रहा हूं लेकिन वो मुझे नहीं पता चल रहा है आपको कुछ चीज़े इस पोईम के अंदर ध्यान रखनी है सबसे पहले किस जगह पे है इसका पोईट को बिल्कुल लास्ट तक पता नहीं चलता है क्या वो उसकी मदद कर पाता है बिल्कुल पर उस्पेट नहीं है आप क्या कैसे के सबस्वास है कैसे नहीं श्रागा करा है